अब जो अगली चीज़ है वो ये है कि जनाब आपको आपको ना मेरी बात ज़रा गौर से सुने, इस कोर्स के लिए जो छः माह का कोर्स है कुछ स्पेसिफिक लॉगिन्स चाहिए होंगे, कुछ स्पेसिफिक वेबसाइट्स पे आपने अपने लॉगिन्स क्रिएट करने हैं। तो वह वेबसाइट मैं आपको बताने वाला हूँ, कॉपी पेंसिल पकड़ लें, अपने पास लिख लें। अगर आप नहीं भी यार ये कोर्स अटेंड करना चाहते फिर भी ये आपको फ़ायदेमंद होंगे। स्टार्ट करें फिर। और वो देखा कॉपी पेंसिल है नहीं, स्टार्ट करें सर। वो ऐसे नहीं चलता काम भाई, गलत जगह पे आ गए हो तुम, फंस गए हो। सो I mean to से कि अगर आपने इस पर काम करना है मेरे साथ, so you need to work with me right here. Let's begin. अब ये स्क्रीन आपके सामने नज़र आ रही है यहाँ पे। अच्छा मेरी पहले सुन लें, अपनी बाद में सुनाइएगा, मैं क्वेश्चन आंसर का टाइम आपको दूंगा, don't worry about that. तो यहाँ पे आपने सबसे पहला जो लॉगिन बनाना है वो है codanics डॉट कॉम पे जाना है आपने, codanics डॉट कॉम, एक्स यहाँ पे लिखते हैं W W W dot codanics dot com. ये वेबसाइट आ गई codanics डॉट कॉम की।
आज के डिजिटल वर्ल्ड में डेटा हर जगह है और 2021 में।
और यहाँ पे आपके पास ये वीडियो फ़ौरन से स्टार्ट हो जाएगी, तो आप यहाँ से अपना जो इसका वॉल्यूम है वो बंद भी कर सकते हैं, वरना इसको लाइक भी कर सकते हैं। आपने यहाँ पे कोर्सेज में जाना है। कोर्सेज में जाने के बाद आपने six months of AI and data science road map इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने इसके लिए इनरोल करवा लेना है, ठीक है। और इनरोल करवाने के फ़ौरन बाद आपके पास कुछ यहाँ पे वीडियोस आती रहेंगी और जितना भी हमारा पूरे का पूरा कोर्स होगा वो सारे का सारा यहाँ पे आपको अपडेट कर दूंगा मैं, सारे का सारा कोर्स आपको यहाँ पे मिलेगा। तो जैसे आप इसके लिए इनरोल होंगे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई फ़ी नहीं है आपको इनरोल करवाने के लिए। सिंपल आपने यहाँ पे इनरोल नाउ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना यूज़र नेम और आईडी पासवर्ड देना है, अगर नहीं है तो रजिस्टर नाउ पे क्लिक कर देना है, तो आपके पास ये ओपन हो जाएगा। तो जैसे आप इस वेबसाइट पे लॉगिन होंगे, ये हमारी वेबसाइट है, तो इसके अंदर आपको सारे का सारा कोर्स एल एम एस के सूरत में आपके सामने यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। तो आप अपनी जो स्टार्ट वाली वीडियोज़ हैं वो यहाँ पे क्लिक करके वो भी देख सकते हैं if you want to visit that. और यहाँ पे साइट के ऊपर जितना भी कोर्स मटेरियल है वो फिलहाल हमने फ्री के लिए यहाँ पे रखा हुआ है, अदरवाइज़ आपको फिर लॉगिन करना पड़ेगा। पहली वेबसाइट ये होगी, ठीक है। सेकेंड वेबसाइट, और बाय the way इस कोर्स को कंप्लीट करने के लिए छः माह का जो कोर्स है जिसके बारे में ये वीडियो बन रही है उसको कंप्लीट ज्वाइन करने के लिए आपको ये python ka chilla चालीस दिन वाला करना पड़ेगा। और आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये चिल्ला अगर कंप्लीट नहीं होता तो हम क्या करेंगे। I will tell you, wait a moment. अच्छा, दूसरी जो आपने अपनी आईडी बनानी है that is Facebook की आईडी। किस किस के पास है फेसबुक की आईडी? है ना आपके पास?
ऑब्वियसली आपके पास होगी फेसबुक की आईडी। तो आपने काम ये करना है कि फेसबुक की आईडी जो आपने बनानी है ना, उसको प्रोफेशनल लेवल पे मैनेज करना है, ठीक है। क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, फेसबुक की आईडी जो है उसको दो नंबर तरीके से यूटिलाइज़ करते हैं, फेक कर ली या, या कुछ इधर उधर की हैंकी फैंकी कर ली। आपने फेसबुक की आईडी बनानी है और codanics का ग्रुप ज्वाइन कर लेना है। रीज़न क्या है, ज़्यादातर अनाउंसमेंट हम इसी पेज के ऊपर जो है वो आपको दिया करेंगे। मैं लॉगिन नहीं हूँ इस वजह से वो पूछ रहा है बार बार लॉगिन करने का, मैं यहाँ पे लॉगिन नहीं करना चाहता, वरना आपको पता है कि जो इधर उधर के मैसेजेस मुझे आ रहे होंगे, you can actually look into that. तीसरी जो मेन आईडी है वो आपने बनानी है ट्विटर की, ट्विटर यानी कि एक्स, ठीक है। तो उसके ऊपर आपने क्या करना है, ट्विटर के ऊपर अपनी आईडी बनानी है, क्योंकि मैं आपको सोशल मीडिया हैंडलिंग भी बताने वाला हूँ, ठीक है। चौथा आपने करना है, बाय the way Twitter अगर कोई यूज़ करता है so we will actually develop a post जिसके ऊपर आप जाके uh, एक दूसरे को फॉलो भी कर सकते हैं, ठीक है। सो अभी के लिए मैं वो वाली पोस्ट आपको नहीं दे रहा, लेकिन मैं अपनी आईडी आपको बता देता हूँ जस्ट इन केस अगर आपको लगे कि आपने देखना है कि कौन है ये बंदा, कहाँ से आया बंदा, क्या कर रहा है, सो ऑन एंड सो फोर्थ, इधर उधर की चीज़ें, तो आप simply double A double M A R underscore Tufail लिखेंगे तो आपके पास ये आईडी आ जाएगी। Then आपने गिटहब पे आईडी बनानी है। गिटहब पे जितने भी कोड्स हैं वो सारे के सारे आपको गिटहब पे मिलेंगे, और गिटहब पे आईडी बनाते साथ साथ आपने एक और काम करना है, गिटहब स्टूडेंट डेवलपर पैक पे आपने अप्लाई कर देना अगर आप स्टूडेंट हैं, वरना टीचर डेवलपर पैक पे आपने अप्लाई कर देना अगर आप टीचर हैं। और ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपको लाखों के रिसोर्सेज मिलते हैं। स्टूडेंट डेवलपर पैक पे अप्लाई करेंगे तो ये सारे रिसोर्सेज आपको मिलेंगे टोटली फ्री, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, इन पे कभी किसी और दिन बात करेंगे। टीचर डेवलपर पैक पे करेंगे तो आपको ये टीचर प्रोग्राम का मिलेगा। आपके पास एक स्टूडेंट आईडी होना ज़रूरी है, अदरवाइज या आपकी स्टूडेंट ईमेल आईडी से भी काम चल जाएगा। So this is one of the other thing. Then आपको जिस वेबसाइट का लॉगिन क्रिएट करना है that is called Kaggle. Kaggle पे आपने जाना है, कैगल डॉट कॉम पे, यहाँ पे अपनी आईडी बनानी है, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपका पोर्टफोलियो कैगल के ऊपर आप शो करते हैं, गिटहब पे भी शो करते हैं, कैगल पे भी शो करते हैं। Then you have to do that on Kaggle. Kaggle हो गया, गिटहब हो गया, ट्विटर हो गया, फेसबुक हो गया। इसके बाद सबने एक फ्रेश आईडी बनानी है लिंक्डइन पे। अगर आप कोई हैंकी वैंकी या इधर उधर की बातें नहीं कर रहे, सिर्फ डेटा और प्रोफेशनलिज्म को मेंटेन किया हुआ है, तो आप उसी लिंक्डइन की आईडी को यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास पहले भी है। अगर पहले आपके पास कोई लिंक्डइन की आईडी नहीं है, then you have to create a new one. और लिंक्डइन की आईडी क्यों ज़रूरी है, कैसे बनानी है, कौन कौन सी चीज़ें अपडेट करनी है, I will let you know. For now please ये आईडी नहीं बना लें तो ज़्यादा बेहतर है। फिर कैसे उसको प्रमोट करना है, कौन कौन सी चीज़ें ऐड करनी है, I will let you know. Then आपने प्रोफेशनल प्रोफाइल पिक बनानी है अपनी।
प्रोफेशनल प्रोफाइल पिक्स जो होती हैं ना, वो बेसिकली आपको और भी उजागर करके लोगों को बताती हैं, समथिंग लाइक दिस। इस तरीके से आप प्रोफेशनल प्रोफाइल पिक्स अपनी बनाएंगे, या आप कुछ इस तरीके से प्रोफाइल पिक्चर अपनी बना सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से, या अपनी इस तरीके से, या इस तरीके से, जो प्रोफेशनल दिखे, ताकि आप जब भी किसी को मैसेज करें वो ये आपकी तस्वीर देख के ना कहे कि इसको तो पहनने का नहीं पता, तो वो रिप्लाई कैसे करना है। And people are actually judgmental on some ways, वो आपको बताते नहीं हैं, दैट्स अनदर थिंग, लेकिन वो जजमेंटल होते हैं। सो प्लीज़ अपनी प्रोफेशनल तस्वीर बनाएं। नहीं एक भी रुपया यार, सौ रुपया किसी से उधारा ले लो, स्टूडियो में जाओ, उसको बोलो मुझे इस तरीके की प्रोफेशनल तस्वीर बना दो ब्लैक या ग्रे बैकग्राउंड के साथ, और उसे बोलो मुझे ना इसकी, इसकी पाँच से छः वर्जन्स आपने देने हैं। फिर भी नहीं आपके पास एक रुपया, आप क्या करें, घर में जिस दिन तैयार श्यार हो ना, जुमे वाले दिन या किसी भी दिन तैयार श्यार होके जेल शेल लगा के बाल वाल कंघी करके, लड़कों की बात कर रहा हूँ, और आप क्या करें, किसी से तस्वीर बनवाएं। और एक है जी प्रोफाइल पिक मेकर, इस वेबसाइट पे जाएं, फ्री प्रोफाइल पिक मेकर पे आप अपनी तस्वीर यहाँ पे अपलोड करें। इस तरीके से आपको मल्टीपल वर्जन्स ऑफ योर तस्वीर जो है वो मिल जाएंगे। लेकिन आप प्लीज़ प्रोफेशनली तस्वीर बनाएं ताकि आपकी लोगों में मांग हो, लोगों को पता हो। देन अगली चीज़, यूट्यूब पे जब आप अब लाइव देख रहे हैं, आपका आईडी जो है वो ओरिजिनल नाम से होना चाहिए। उसकी क्या रीज़न है मैं आपको बताता हूँ। यार आप जब भी किसी का ट्यूटोरियल देखते हैं, मेरा या किसी का भी है, आपको मैं एक बात बता दूं, वो बंदे आपको नोट करते हैं, क्योंकि मैं अगर एक यूट्यूब चैनल चला रहा हूँ ना, आई रिस्पेक्ट दोज पीपल जो मेरे चैनल को देख रहे हैं, और अगर कोई कमेंट करता है ना बड़ा इंटेलेक्चुअल किस्म का, तो मुझे ये होता है कि यार ये कौन है, ठीक है। तो इसी तरीके से दुनिया में जितने भी बड़े बड़े प्रोफेशनल हैं, खासतौर पे data science और AI के अंदर, वो ऐसे चीज़ें नोट करते हैं। तो आप अगर अपने नाम से अपनी आईडी बनाएंगे और अपनी आईडी को मेंटेन रखेंगे, which I am going to show you in few days, तो आपकी वो आईडी पे जाके आपकी प्रोफाइल को देखेंगे, आपको रीच आउट करने की कोशिश करेंगे, बजाय इसके कि आप जो ये ढेरों कमेंट्स लगा रहे होते हैं इधर उधर, तो आपके वो वाले कमेंट्स जो हैं वो आपकी प्रोफाइल को बूस्ट करने में हेल्प आउट करेंगे। And in this way you can stand out from thousands of people. तो ये इंशाल्लाह टेक्निक मैं आपको सिखाने भी वाला हूँ। आपने प्रोफेशनल अपनी यूट्यूब की भी आईडी बनानी, जिसको गूगल की आईडी या जीमेल की आईडी के साथ लिखा जाता है, प्रिंसेस इधर उधर की चीज़ें ना लगाएं, अपने ओरिजिनल नाम के साथ बनाएं। बनाने के बाद उसको प्रोफेशनल और इस तरीके से रखें कि आप कोई ऐसी वैसी चीज़ ना शेयर करें। उससे मतलब ये नहीं कि दिन में छब्बीस दफ़ा आप गाने शेयर कर रहे हैं या कोई हेट स्पीच शेयर कर रहे हैं या आप अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, वहाँ पे सारी बात है, जॉब्स भी इनसे लेनी और इनके ख़िलाफ़ बोलना, दैट डजेंट मेक सेंस। हाँ, दिल में बुरा जान लो फ़िलहाल के लिए। अगर पाकिस्तान में हालात अच्छे हैं और पाकिस्तान में सब कुछ अवेलेबल है तो हमें वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर आने की ज़रूरत ना ना होती। सो बेस्ड ऑन दैट आप कुछ भी ऐसा शेयर ना करें, कुछ भी ऐसी चीज़ें सामने ना लेके आएँ जो आपकी प्रोफाइल को गंदा करे, ठीक है। बट जब आप एक स्टेज पे पहुंच जाएं फिर अपनी जो फ्रीडम है, फ्रीडम ऑफ स्पीच, उसको सामने लेके आएँ। But for now please maintain these things. तो जैसे आप यूट्यूब पे जाएंगे, अपनी ओरिजिनल नाम के साथ आईडी बनाएंगे, then it would be better. अच्छा, एक क्वेश्चन बार बार आ रहा है कि ये एनाकोंडा नेविगेटर जो है ये इंस्टॉल कर लें। और भाई ये बहुत हैवी सॉफ्टवेयर है, इसी वजह से मैंने मिनी कोंडा करवाया, आपके पीसी ने बाँ बाँ करने लग जाना है। So don't go with Anaconda Navigator, ठीक हो गया, ओके जी। तो ये कुछ वेबसाइट्स थी, ये कुछ, अ, लिंक्स थे जो मैंने आपको बताया जहाँ पे आपने लॉगिन्स बनाने हैं और टाइम से पहले बना लीजिएगा। यकम अक्टूबर से हमारा कोर्स स्टार्ट होने वाला है, फिर मैं दोबारा से रिपीट नहीं करूँगा। और ये वीडियो आज की जितना भी लेक्चर था वो सारे के सारे यहाँ पे जो हमारा कोर्स है codanics डॉट कॉम के ऊपर, अगर मैं यहाँ पे जाऊँ तो ये 6 month of data science and AI यहाँ पे नीचे इसके मैं ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो वन स्टॉप शॉप आपके सामने सारी की सारी अवेलेबल होगी। ये पूरे 6 माह का कोर्स आपको टोटली फ्री में मिल रहा है। अगर जो लोग जूम में आना चाहते हैं या हमारे साथ मीटिंग में सीखना चाहते हैं उनके लिए पेड होगा, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ मैं उनको सजेस्ट करूंगा जो सच में मेंटरशिप ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, सच में वन टू वन क्वेश्चन करना चाहते हैं, सच में अपना पोर्टफोलियो इंप्रूव करना चाहते हैं, वही सिर्फ आएँ। Otherwise free is enough to go. Obviously अगर आप 6 माह लगा रहे हैं तो अगर आप फ़ी भी पे करते हैं so it will give you more chances to stand out. This was all about the logins and websites.